Hello everyone, welcome to cook with Seema. आज के इस वीडियो में हम aam और oreo biscuit से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बिल्कुल नई डेजर्ट की रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे। ये देखने में जितनी स्वादिष्ट लगती है, खाने में उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो एक बार आप इस mango डेजर्ट की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए इस आसान सी Oreo mango dessert की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Oreo mango dessert बनाने के लिए हमें चाहिए oreo biscuit. यहाँ मैंने 120 ग्राम का oreo biscuit का पैक लिया है। इस पैक में टोटल 12 बिस्किट होते हैं। तो अब हम इस पैक को खोलकर और बिस्किट को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसे हम दो से तीन टुकड़ों में तोड़ देंगे, जिससे कि बाद में इसे ग्राइंड करना इजी हो जाए। आप चाहें तो सिंपली इस बिस्किट का बेलन से भी चूड़ा बना सकते हैं, उस तरह से भी आप यूज कर सकते हैं। तो सारे बिस्किट को मैं इसी तरह से दो से तीन टुकड़ों में रफली तोड़ दूंगी और अब इसे एक ग्राइंडिंग जार में हम ले लेंगे और इसका फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो oreo का पाउडर बनके तैयार है, इसे हम फिर से सेम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इसी तरह का बिल्कुल फाइन पाउडर हमें चाहिए। इसे हम साइड में रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के aam को छीलकर और छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो अब इसकी हमें प्योरे बनानी है, तो इसे हम एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके साथ ही इसमें आधा कप दूध हम डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं, पर यह aam भी काफ़ी मीठा है तो मैं इसमें चीनी नहीं ऐड कर रही हूँ। और oreo biscuit भी काफ़ी मीठा होता है, फिर भी अगर आपको लगे तो आप दो चम्मच इसमें चीनी ऐड करें और इसका हम प्योरे बना के तैयार कर लेंगे। तो इसकी प्योरे बन के रेडी है। mango प्योरे हमारे कुछ इस तरह के बन के तैयार हुए हैं। इसमें अभी भी छोटे-छोटे चंक्स हैं, पर जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अब यहाँ हमने oreo biscuit का जो पाउडर बनाकर तैयार किया था उसमें दो से तीन चम्मच के करीब हम दूध ऐड करेंगे और इसे अपने हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो एक बार में आप बस एक से दो चम्मच दूध डालकर और इसे अपने हाथों से मिक्स करें। तो इस तरह के डो हमें इसके बनाकर तैयार करना है, इसलिए दूध आप बहुत ही सावधानी से ऐड करें। तो oreo biscuit का डो बनके तैयार हो गया है। तो अब इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। जिस तरह से हम गुलाब जामुन का बॉल्स बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम बनाकर तैयार कर लेंगे, या फिर अगर आप चाहें तो इसे किसी और शेप में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं।
तो बहुत ही इजी सी रेसिपी है, झटपट बनकर तैयार हो जाती है और इसके लिए हमें किसी कुकिंग की भी ज़रूरत नहीं है। तो इस गर्मी के सीज़न में आप इस इजी सी oreo dessert की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो इसी तरह से मैंने सारे बॉल बनाकर तैयार कर लिए हैं और इतने मिक्सचर से मैंने टोटल एट बॉल्स बनाकर तैयार किए हैं। और अब इसे असेंबल करने के लिए मैंने दो छोटे-छोटे बाउल ले लिए हैं और इसमें हम पहले mango प्योरे डालेंगे और ऊपर से हमने जो oreo biscuit का बॉल तैयार किया था वो हम इसमें रख देंगे। तो देखने से ही बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। ऊपर से मैं थोड़े से कलरफुल स्प्रिंकल से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे अपने पसंद के ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट कर सकते हैं, उस तरह से भी ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसे आप मिनिमम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दें और उसके बाद ठंडा ठंडा चिल्ड सर्व करें तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और इसे बनाना कितना इजी है ये तो आपने देख ही लिया है। और बाकी बचे को असेंबल करने के लिए मैंने ये सर्विंग बाउल ले लिया है। तो इसमें पहले हम mango प्योरे ऐड करेंगे। एक स्पून से इसे अच्छी तरह से लेवल कर देंगे। और अब हमने जो oreo बॉल्स तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे। ऊपर से इसे कलरफुल स्प्रिंकलर से या फिर आप अपने पसंद के मनचाहे ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर दें। तो हमारा Oreo mango dessert बॉल बनके तैयार है। जैसा कि आप देख रहे हैं, देखने से ही बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगता है। इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा चिल्ड सर्व करें तो ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ बहुत जल्द आपसे ऐसी ही नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।